नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली आप बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं अपने किचन का काउंटर टॉप को क्लीन करूंगी। तो ये देखिए, अभी फ़िलहाल ये मैनेज हो चुका है, एकदम ऑर्गेनाइज हो चुका है। आप देख रहे हैं मैगी बन रही है, that means मेरा काम हो चुका है। तो क्या होता है, आपका जो किचन होता है चाहे कितना भी बड़ा हो बट छोटा हो, जैसा भी हो, बट उसको ऑर्गेनाइज़ करना, मैनेज करना बहुत टफ टास्क है। दरअसल होता क्या है, किचन में आसान तरीके से काम करने के लिए महिलाओं को कुछ चीज़ों को अपने काउंटर टॉप पर रखना ही पड़ता है, जिसके कारण अक्सर उनका kitchen countertop पर फैला हुआ लगता है। तो आप देख रहे हैं कि मैं किस तरीके से अपने किचन को ऑर्गेनाइज़ कर रही हूँ। ये एक स्टैंड है जो कि यूज़लेस तो नहीं कह सकते, हाँ ज़्यादा पुराना हो चुका है और मेरे पास प्लेट्स रखने के लिए जो ड्रॉर्स हैं उसके अंदर स्पेस है, तो मैंने अच्छे से स्पेस वहाँ पर बना दिया है। और यहाँ पर ना मैं कुछ पानी की एक्स्ट्रा बॉटल्स रखती हूँ और जो एक्स्ट्रा सामान है हमारा वो सारा मैं स्टैंड के ऊपर रख लूँगी। तो यहाँ से मेरे स्टैंड की जगह एकदम से खाली हो जाएगी और जिस वजह से मेरा जो काउंटर टॉप है एकदम से उसमें वहाँ पर स्पेस आ जाएगा और मुझे और कुछ काम करने के लिए, जैसे कटिंग करनी है, चॉपिंग करनी है, तो अलग से स्पेस अच्छे से मिल जाएगा। तो इसी तरीके से मैंने यहाँ पर सब जो घी, तेल, ये जितना कुछ होता है ये सब स्टैंड के ऊपर आ जाएगा। मैं आपको दिखा रही हूँ कि किस तरीके से मैं इसको रख रही हूँ और एक्स्ट्रा जो स्पेस बचेगा स्टैंड के अंदर वहाँ पर मैं बॉटल्स को ऑर्गेनाइज़ कर दूँगी। अगर हम किचन के काउंटर टॉप को ऑर्गेनाइज़ ना करें तो वो एकदम से फैला हुआ लगता है, जिस वजह से हमें स्पेस ही नहीं मिलता, ना रोटी बनाने का स्पेस मिलता है, ना ही कुछ कट करने का स्पेस मिलता है। तो इसको ऑर्गेनाइज़ करना बहुत ही ज़्यादा मेरे को एंटरटेनिंग लगता है एंड बहुत ज़्यादा पसंद है ये काम। तो मुझे लगा कि मुझे आपके साथ ये वाली वीडियो ज़रूर शेयर करनी चाहिए। अब मैंने जैसे कि आपको कहा है कि मैंने प्लेट्स को नीचे लगाना है, क्योंकि नीचे जो है प्लेट्स लगाने का स्पेस है। यहाँ पर फ़िलहाल मैंने पहले डोंगे वगैरह रखे हुए थे, आ, वो बड़े बर्तनों को मैंने वहाँ से हटा के यहाँ पर रख दिया है। अच्छे से देखिए ऑर्गेनाइज़ कर दिया है। और जो प्लेट्स हैं वो मैंने नीचे लगा दी हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई, कुकर वगैरह रख दिया है। तो ये अच्छे से इसी में ही मैंने एक दूसरे के ऊपर स्टैक बना दिया है और अच्छे से मैंने ऑर्गेनाइज़ कर दिया है। और एक कपड़े की हेल्प से, जो कि कॉटन का कपड़ा है, कोई माइक्रोफाइबर मैं यूज़ नहीं करती हूँ, तो उसी की हेल्प से मैंने इसको काउंटर टॉप की जो जगह है वो मैंने साथ के साथ क्लीन भी कर दिया। मेरे पास ये सिलवट्टा है, इसको मैं वहीं पर ही रखूँगी दीवार के साथ। अब मैं चेक कर रही हूँ, ये मेरे पास एक थ्री लेयर स्टैंड है जो कि बहुत ही अच्छा है। मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था, सिक्स हंड्रेड तक का शायद मिल गया था उस टाइम पे, हो गया इसको टाइम तीन चार साल। और ये स्टैंड की क्वालिटी बहुत अच्छी है, ये स्टील का स्टैंड है और कुछ भी नहीं ख़राब हुआ। It's been four years मैं इसको यूज़ कर रही हूँ।
तो इसके ऊपर क्या होता है, जैसे अगर हम कुछ चल फिर रहे हैं तो ड्राई फ्रूट्स, चने वगैरह मैंने इसके एक लेयर के ऊपर रखे होते हैं और कुछ मैंने छोटे मोटे जैसे दवाइयाँ वगैरह हैं या अचार है, ये सब मैंने स्टैंड के ऊपर रखा होता है। क्योंकि ये चीज़ें हमें हैंडी चाहिए होती हैं, इसके लिए हम बार बार अपने ड्रॉर्स का यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो इस तरीके का स्टैंड आप भी ले सकते हैं। सिक्स हंड्रेड, सेवन हंड्रेड की रेंज में ये आपको आराम से मिल जाएगा। तो इसी तरीके से मैंने यहाँ पर जो हमारे मसाले का बॉक्स होता है एंड चकला बेलना होता है, ये सब मैंने यहीं पर ही ऑर्गेनाइज़ कर दिया है। और ये मैं एक ट्रे को क्लीन कर रही हूँ ताकि मैं अपने अचार के जो बॉक्सेस हैं इनको मैं अच्छे से अरेंज कर पाऊँ। अब क्या होता है, ये डबल लेयर, ये ट्रिपल लेयर जो हमारा स्टैंड होता है, इससे हमारा स्पेस भी तो डबल हो जाता है। आप ये देखिए, देखिए मैंने थोड़े से स्पेस के अंदर कितना सारा मटेरियल, अचार, बाकी डब्बे जितने भी होते हैं, खाने पीने का सामान, मेडिसिन्स वगैरह सब कुछ मैंने यहाँ पर इस वाले जो हमारा थ्री लेयर स्टैंड है इसके ऊपर रख दिया है। और ये आप देख रहे हैं कि मैंने घी और रिफाइंड जो है, एक मेरे पास छोटा सा रैक पड़ा हुआ था जो कि मैंने शायद टू हंड्रेड तक का मंगवाया था फ़्लिपकार्ट से। तो मैंने ये वाले रैक के ऊपर ही आ, सारा घी तेल वगैरह रख दिया है। इससे क्या होगा, कुछ नीचे नहीं हमारा गिरेगा और एक ही जगह पे स्टैक रहेगा ये। और मैंने एक कढ़ाई रखी है, कढ़ाई के अंदर ये बॉटल्स मैं हमेशा स्टरलाइज़ करके अलग से रखती हूँ, ये हमेशा मुझे चाहिए होती हैं, तो इस वजह से मैंने इसको हैंडी रख लिया है। तो आप भी देख रहे हैं कि मैं साथ के साथ अपना गैस भी क्लीन कर रही हूँ। आप भी इसी तरीके से किसी कॉटन के कपड़े की हेल्प से और इसके ऊपर कोई स्प्रे वगैरह डाल के आप गैस को अच्छा सा चमचमा सकते हैं। अच्छे से ये चमक जाता है और क्लीन हो जाता है। अब क्या है, मेरे कुछ बर्तन रहते थे तो मुझे लगा मैं ये बर्तन भी साथ के साथ क्लीन कर लूँ, क्योंकि मुझे काउंटर टॉप को पूरा क्लीन करना है। मेरे काउंटर टॉप का आधा काम हो चुका था, तो वो काम मैंने छोड़ के बीच में बर्तन मैंने स्टार्ट कर लिया कि एक पार्ट मेरा क्लीन हो जाए। आप भी इसी तरीके से सारा किचन एक साथ ना फैलाइए। अभी सिर्फ मैंने काउंटर टॉप क्लीन किया है। अब मैं धीरे धीरे जो हमारे रैक्स होते हैं, शेल्फ्स होते हैं किचन के अंदर, वो मैं धीरे धीरे क्लीन करूँगी वन बाय वन करके। ये नहीं कि मैं एक साथ ही पूरा किचन क्लीन कर देती हूँ। हाँ, मैं धीरे धीरे ये काम करूँगी और मैं आपके साथ अपनी वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। ये देखिए, मेरा पूरा किचन बर्तनों के साथ एकदम क्लीन हो चुका है। आप भी इसी तरीके से अपने किचन के काउंटर टॉप को ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं वुडन शेल्फ्स का इस्तेमाल करके और कैंडल्स की हेल्प से सजा सकते हैं आप अपने किचन के। हाँ, ये थ्री लेयर स्टैंड भी ले सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए।